हेलो एवरिवान, मैं डॉक्टर प्रिंस गुपता, और्थोपिडिक्स एंड जॉइंट रिप्लेस्मेंट सर्जन, मनिपाल हॉस्पिटल गुडवाओं आज हम लोग ACL सर्जरी के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसमें नई टेकनीक, निवर टेकनीक इन ACL सर्जरी जिसको हम ACL सर्जरी, ACL Reconstruction with Internal Bracing बोलते हैं उसके लिए हमें सबसे पहले जानना होगा कि ACL लिगमेंट क्या होता है और उसका क्या फंक्शन होता है ये हमारे गुटने का राइट नी का मॉडल है, दाहिने गुटने का मॉडल है ये थाइबोन या जांग की हड़ी, ये नीचे टांग की हड़ी या टीबिया बोलते हैं हम इसको इन दोनों को जोडने वाले चार लिगमेंट्स होते हैं, चार प्रमुक लिगमेंट्स अंदर की साइड वाले लिगमेंट्स उसको हम MCL बोलते हैं, भार की साइड वाले लिगमेंट्स हम इसको LCL बोलते हैं आगे की साइड वाले लिगमेंट्स जिसको हम ACL बोलते हैं, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं पीछे की side वाला ligament उसको हम PCL बोलते हैं इन सभी ligaments का काम यह होता है गुटने को stability देना या स्थिरता देना इधर वाला ligament गुटने को इधर नहीं जाने देता इसी तरीके से ACL ligament का काम है कि वो गुटने को आगे की तरफ नहीं जाने देता जब यह ligament injured हो जाता है या tear हो जाता है जो की ज़ादा तर sports injury में या twisting injury में गलत कदम पढ़ने से हो सकता है तो उसकी वज़े से गुटने के आगे का भाग unstable हो जाता है और गुटना आगे पीछे जाने लगता है पेशेंट को लचकपन आने की संभावना होती है जिसकी वज़े से पेशेंट को भागने में दिक्कत पेशेंट को और ligaments injured होने के chances और injuries बढ़ने के chances की संभावना बहुत ज़ादा हो जाती है ऐसे में इस ligament को repair या reconstruct करना बहुत ज़रूरी होता है ACL reconstruction जो की जाती है वो होती है हम hamstring tendon को लेकर उससे ligament को बनाते हैं और उपर उसको fix करते हैं और नीचे fix करते हैं जो टक्नीक के बारे में हम आज बात करने वाले हैं वो है ACL ligament with ACL reconstruction with internal bracing जिसमें हम hamstring tendon को लेते हैं, साथ में एक internal brace implant उसके साथ जोडते हैं और उसको उपर और नीचे fix करते हैं जिसकी वज़े से patient की recovery बहुत fast हो जाती है, patient को normal routine में आने में कम समय लगता है बजाए कि वो normal ACL reconstruction कराते हैं, उससे जल्दी time में लोग अपना काम वापस join कर पाते हैं, वापस अपनी चीजें नियमित तरीके से कर पाते हैं इसके लिए arthroscopic surgery की जरूरत होती है, arthroscopic surgery मतलब 5 mm का incision इधर आता है, 5 mm का incision इधर आता है, दुर्बीन से जाकर अंदर उस सारे काम को करते हैं तो यह एक तरीके का day care procedure है या जादा से जादा एक दिन के stay की जरूरत होती है hospital में इसमें हम next day patient को discharge करकर बाद में dressing या टाके निकलवाने के लिए बुलाते हैं और इसके लिए बाद में post-op rehabilitation करवाते हैं आपको इसके बारे में और भी कुछ जानकारी चाहिए हो तो आप मनीपाल hospital गुरगाओं में संपर कर सकते हैं Thank you